कल क्या बनाओगी कल मैं बनाओगी चट्खार बोटी शुकर है कि लाइट आ गई है घर की वापड़ा के लोग आये थे अब इंजॉय करें अभी ताजी ताजी भाई इत गुद्री है सबके फ्रीजर बढ़े हूं है अच्छा जी गर्मा गरम पीस जो हैना मैं लेके आया हू यह देखें हम इने मेरे लिए यखनी निकाल के दिया है असलावलेकों बिट्फिल्फिल्फिल्फिल्टो कैसे हैं आप लोगों वेलकम बैक तो इने दर एफसोब पे सुड़नी हो तो भई मीट के तो न सब लोग फीटर फाइन होंगे एपी शैपी होंगे भई आज तो किसमत हो तो थोड़ी सी किसमत अपनी भी अच्छी है भाई आज मुंतान का भी मोसम जो है ना तकरीब वीस दिनों के बाद जाना मैं यह मोसम देख रहा हूं जो मैं अभी आपको थोड़ी दिर में दिखाऊंगा भाई आज आपको बहुत ज़एदा खुछ है एंद फर्स है सर क्या बात है सर जो जिसमें अच्छा खासा भाई बोन मेर होता है तो वो जो है ना आज हम बनाएंगे घर पर और बड़ी मज़ेदार नली बरियानी भाई घर में तियार हो रही है तो आपका भाई हुआ हुआ है फ्रेश मैंने कह भी लोग का वैलकम कर देते हैं अभी क्या करें भाई इंशाला आप लोग को भी खाये गड़े और दाजि ताजी बाई एत गुदरी है सबके फ्रीजर जो भरे हुआ हैं यह सब पता है हमारा अपना भरा हुए भाई तो खैर जब तक यह फ्रीजर भरा हुआ है भाई सब लोग एंजॉय करो खाओ पीओ एच करो तो अभी सबसे पहले मैं आप लोगों को दिखाता हूँ मोसम भाई मोसम के कैसी इन है दोस्तों मेरे भाईयों मेरी बहनों तो भाई मोसम देखो सबसे ज़्यदा खूब सुरत है भाई यह जो मोसम है न हमें फुल फुल इजाज़त देता है भाई आज जो है न तुम लोग नली बन्यानी खाओ इंजॉय करो अभी मैं दौा करता हूँ कि आज जो आना बारिश भाई आज है आज कसके बारिश है लेकिन उस बारिश से किसी का नुकसान नहीं हो यह पहली चीज़ा यह अपनी शर्त है और इसके इलावा अभी हम चलते हैं नीचे देखते हैं क्या सीन्स चल रहे है और अभी जाना भाई गोला भी अपने घर गया हुआ है क्यूंकि उसको अपने घर वालों की याद आ ली थी तो गोला गया है चार से पान दिनों के लिए उसका कोई पता नहीं होता कहके जाता है चार पान दिनों के लिए लेकिन उसको हमारी याद आती है तो वो दो तिन के बाद भाई वापिस आजाता है तो खेर अभी वो गया है पता नहीं कब आता है हमारा तो मन था कि अभी वो ना जाए आज हमारे साथ नली वरियानी भाई पुलाओ जो है वो फुल इंज्वाइ करें लिए तो क्या करें उसके घर पर तो क्या करें उसके जहन पर घर वालों की याद का भूद सवार था मज़ा आया तो वो चला गया कोई बात नहीं हम लोग भी जॉय करेंगे हम लोग है ना काफी है तो आज हम चलते हैं नीचे और अगर आप इस चनल पर नहीं है तो चैनल कर लेना सब्सक्राइब वीडियो को लाइक और बैल आगर को प्रेस लाइए ताकि हमारी आनवारे वीडियो आप तक टाइम भी पहुंझ सकें तो आज है जी आज के सिंज को शुरू करते हैं प्याले से मोसम भी यह यह नजया निकाल के दिया है बर्यानी में अले तो बर्यानी पुझाियो कि मुझे यहेकनी बहुत ज़यादी आपूँकर इस चीज़याकरों यह देखने न जैसे आप देखतें अजी किसम कर जो होता है मीट तो बिलकुल वही सीज और यह द्यक्यार भी जो है तो यह देखने में अभी खैर मैंने जो है न यह द खाया है तो यखनी की तो क्या ही बात थी तो भाई फिर बरियानी की भी क्या ही बात होगी आज एकरा ने नहीं बना रही है क्योंकि एकरा अपने घर है तो अम्मी जो है ना बना रही है अम्मी से मैंने फरमाईश की थी कि आज जो है ना हम खाएंगे फुलाओ नेना बड़ी मज़दार नली बनियानी नली है चली है तो भाई मैंने निकाल के खा लिया है तो बाकिए जितना कुछ बचा है उसमें बरियानी तियार हो चुकी है जो के बहुत ज़्यादा मज़दार सैलेड वो भी तियार है और देखें बिल्कुल फ्रेश खीरे प्यास य लवा जो हमारा पुलावा है वो भी दम पर आ गया है तो भाई अभी हम इसके लिए वेट करेंगे दस से पंधरा मिनट उसके बाद हम इसको उपन करेंगे और फिर मज़े से खाएंगे बाहर जो मोसम है ना भाई आज आज मोसम ने चसक रादी आज मोसम जैनल मुलतान का बहुत बहुत प्यार है नहां पर दम से पहले वाले चावल भी जो है ना ये हनिया खा रही है और ये चट्नी बातनी जो मैंने आपको बताया है और ये भी हनिया ने बनाई है भाई तो अभी सबसे पहले हम जाना ये दम वाले चावल खा लेंगे जो के बहुत ज़्यदा मुझे अच्छे लगते हैं और बाहर ये जो आप सोंग सुने है ना ये 90's के बलकर ये 80's के सोंग है तो ये जाना पाकस्तान अजाद होने के फोरण बार जाने ये गाने आ गए थे तो बाहर अब्बू ने अपनी महफिल लगाई हुए है टीवी लाँज में तो इसकी विज़े से भाई गाने शाने फुल ओन है कल क्या बनाओगी? कल मैं बनाओँगी चटखारा बोटी और चटखारा बोटी बनाने के लिए मुझे एक कैमरामेन की जरूरत होगी तो लहाज़ा तुम कल घर में रायना थी गया है? नहीं आपको पता है नलिया शलिया फुल खुराके सने बने टाइट रखे हुई है तो अभी भी देखे मैंने कैमरा उपन किया सबसे पहले यह जरूरा वो किसकी बोटी की बात कर रही थी? चटखारा बोटी की मतलब के खाने पीने के लावा आपके सिनों से बात कर रही हूं मैंने लगाना है आज भी अमी ने गोश निकाले है लहाज आज जो है वो मेरा दिल नहीं था इससी तो बाह निकलने का इसलिए मैंने अमी को कहे कि आज वो यखनी बनाए वो चावल बनाए तो आज ही उन्होंने माशाला से नली बरियानी बनाई या और बहुत मज़दार आपको तो पता है कि मौम जो है ना हमारी मौम के भाई अमी के हाथ को इतना जाइक है ना सोच होगी आप लोगं की बहुत मज़दाए क खाना बनाती है अच्छा ये बता हो तुमारा खांदान तो ठीक है बड़े मज़दे के खाने बनाता है अगर मेरी बेगम आ गई उसके हाथ में जायका नहीं वा फिर मैं क्या करूंगा बात तो सही है अगर उसके ख्रामदान में कोई अच्छा खाना ना बनाता हुआ फिर क्या करूंगा इंशालला जरूर बनाएगी और पते ही क्या है जब इंसान खाना दिल वाएंगे भाई हाँ उसे अम्मी से ख्लास दिल वाएंगे और हम भी सिखा देंगे और इंचाला हमें उमीद है के जो अगर सुधानी फैमिरी में आएगा तो कोई कुक की आएगा भाई ठीक है भाई खुक की आएगा मजए के खाने बरियानी नली बरियानी तो भाई ये अकनी पुलाओ ये सब तो भाई लाजमी आना चाहिए तो इसके इलावा ये देखें आप बन्नू को देखें बन्नू जो आना खेल रहा है अभी जो आना गोला घर नहीं गया तो मैं अभी नीचे गया था तो एकरा आ गई थी इकरा कहते है चलो भई ऊपर टारिस पर मैंने जो एना वीडियो बनानी है तो भी यहार बन्नू को आप देखें बन्नू जो एना माशलाल बड़े शरावते कर रहा है ये तंकर है आपको भाई जा रहा है नीचे क्योंकि मैं जारों चावलों को दुबारा से पता करने के लिए मैं नीचे गया यख नहीं खाई और इकरा कहती है भाई दुबारा से टैरिस पे चलो लाइट जो है ना घर के अंदर वो लाइट जो है ना चली गए क्योंकि आज वो आई थी आँटी कपड़े दोने वाली तो उन्होंने अपना काम भी डन कर दिया है तो चार पाईया बीजगे अभी यहीं पर ही हम जो है ना मज़ेदार यखनी प्लॉप ना इंजॉय करेंगे और अब लाइट का हमएं भाई कंफरम नहीं पते नहीं कब आती है मैंने तो भाई वीडियो को अड़िट करना था में मेरे मॉबा भी चार्ज रिज़ुप नहीं पते नहीं नियो अधुन्य और अवर्म्ति फिर दु oblivion में दूकान आड़ने ये फ्री में लॉली पॉप लेका है वो खुश हो रहा है अच्छा जी बड़ा ही मज़ेदार जो हैना नली पुलाओ जो हैना वो रेडी हो गया और माशाला ये दो नली हैं देखें ये आपके भाई की निज़र से बच की थी आप भी जो हैना नली हैं ये निकालो फ्रीजर से और बड़े मज़े से अपनी आंटियों से कहो या अपनी सोरी अम्मियों से कहो मेरी आंटी आपके अमिया तो इनसे कहो कि भाई बड़ा मज़ेदार नली पुलाओ जो हैना ये बनाएं और आप लोग खाएं आपको पता चले भाई हुए भाई क्या बरियानी प्लाओ जोन बनावा था इतना जएदा मज़े के आप लोगा आपके भाई ने बड़े मज़े ले लेके खाया है तो अभी बात आई है कोल्डिंग पर तो कोल्डिंग पर आके बात अठक गई है और अभी मैं उपर आया हूँ गोले को बलाने के लिए गोला भी उपर जाना मस तरीके से इंजॉय कर रहा है भाई पुलाओ को तो वो भी भाई नली बरियानी जो आना खा रहा है अभी चलते हैं उसके पास को कहते हैं भी जाओ कोल्डिंग ले किया हो वो मेरे रूम में भी नहीं है यहां भी नहीं है किचन में भी नहीं है तो फिर कहा है गोला गोला बैक टैरिस पे भी नहीं है अभी उपर चल के देखते हैं भई उपर है ये नहीं है मुझे लगता है कि उपर ही होगा मुसम देखें आज मुलतानी का माशाला कितना प्यार है तो आप सब लोग द्वा करें कि आज जो है ना बड़ी मज़ेदार बारिश आ जा है कि आज मज़ेदार बारिश आ जा है मज़ेदार मतलब बहुती बेहतरीन और यहां फे गोला जाने यह देखें पुलाओ खा रहा है भाई बड़े मज़ेदार तेरी दादा के लिए निकाल दूगा माई तो भाई मुल्तानी जो है ना फिर से अपना दिल छोड़ दें गोले ने कहा सुमार को जो है ना बारिश आएगी क्या गोला कहता है भाई फेस इस तरह करो ताकि आपके फेस पर रूश नहीं आए अच्छा हमको सिकारी आए तो भी हमें गोला साब बता रहे हैं डिरेक्शन क्या है ठीक है उस्ताजी ओके जी गोला साब कहने है डन हो गया तो भाई मुझे बहुत बुरा लग रहे है कि मेरी फैमिली जो आना पुलाओ को देख रही है लेकिन खाएगी नहीं भाई आप अपने अपने घरों में खाओ फ्रीज का गोश निकालो अपनी अम्मियों से मेरी आंटियों से को के भाई गोश निकालो हमें नली बरियानी खिलाओ ठीक है ना तो ये लाजमी है भाई पता चले कुर्बानी की है ना कुर्बानी वाले गोश की नली बरियानी दूसरों के घर से तो भाई सिर्फ गोश या आता है ना खुद कुर्बानी करो तो फिर बनेगी नली बरियानी नली पलाओ ठीक है ना यखनी पलाओ अच ये भाई पहले बस से चलाता रहा है कि तुझे इतनों कुछ पता है यहाँ पे मुझफर गाड़ा है यहाँ पे इता कि ये लहूर है अच्छा भी कुछ और था अभी लहूर भी हो गया ठीक है इसलामाबाद से इता है बलको सारी घरी सीदिच इसलामाबाद ये क叮ते ना ले खड़े ठीक है लाहर तो पास से के अस्टाजी इन्स टाजी कुछ टा इन्स लाहर हसार इसलामाबाद लहूर हाँ फोड़ से जांबॉ casa différents उन्हाँ तुछ खा दो व्हार है। प्रीशे अचानक आ गई हमें पता नहीं था तो हमने प्रीशे के लिए नली ब्रियानी यह रख्यूई थी तो अभी हमने प्रीशे के लिए प्लेट भी रेडि कर दी है तो अभी हम इसको खिलाएंगे और इसके लावा भाई लाइट नहीं है शुकर है कि लाइट जो आना लाइट आ गई है घर की वावड़ा के लोग आये थे अभी देखें मैं आपको लाइट भी दिखाता हूँ अभी अपनी पूरी पूरी लाइट अपनी पूरी वोल्टेज जो आ रहे है दो सो तीन जो इनफ होते हैं सब चीजने चलाने के लिए वैसे दो 215 होते हैं थोड़ा सा कम है लेकिन भाई कोई मस्क्राइट नहीं अपने घर हर चीज जो आना इंवर्टर है माशाला एसी भी इनवर्टर है और नहीं माशाला जो फ्रीज है वो भी इनवर्टर है और इसके लावा जो हमारी एलिडी है मैं लगए वो सब चीज ज जो आना बनु सोया हुआ है पंका चल रहा है तो मैंने इसको कहा अंदर नहीं लेकि राते बहुत ज़्यादा हमें डिस्टरब करता है तो लाइट आ गई है माशाला अभी जो आपका भाई एडिटिंग करेगा मस्त तरीके से अच्छा जी गर्मा गरम पीस जो आना मैं ले जाई वो फिर टाइम के साथ साथ खाते हैं छोड़ता कोई भी नहीं है